नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फेस्बुक से डिलेट हुए फ्रेंड को वापस कैसे लाएं जी हां दोस्तों आपने सही सुना यति आप किसी फेस्बुक फ्रेंड को अपने फ यहां पेस्टिक कब्ष़ल द्यूर में जाकर दिएगा अपडेट कर देने के बाद यहां पहुत क्लिक करना होगा इस टीन लाइन पे जैसे क्या हम अब कर देख हैlor कि क्रलिक कर देने कर देने के बाद थोड़ा सा ड्रोप डाउन हो के कुछलता है प्राइबैशी श्रॉट कोड यहां पर लिखह हुए है प्रैबैशी शॉट कोड तो कि आपय यहाह में आपको तीन ओप्सन मिल्ते हैं यहां पेचर falsch ओङ पर यहां यहां को खर्ब करना है कंटबें इंगे और उन्ट檬ेट कर देमें के बाद यहां पर आपको एक ओप्सन मिलता है ऐस फ्रेंड सोफ प्रेंड आपक्लिक किसे एगगा अगर आप में यह option यहाँ पर टिक है friends of friends पर तो इसे यहाँ पर टिक कर दिजिएगा everyone पर everyone पर टिक कर देने के बाद आपको click करना होगा next और next पर click कर देने के बाद आपको फिर से पुना click करना होगा next यहाँ पर phone कीजिएगा next और इसके बाद फिर से आपको click करना होगा review another topic अब यहाँ से आप आ जाईएगा back यहाँ से दो बार हम back आ जाते हैं तो दोस्तों वीडियो को आपके पैसे नहीं लगते हैं सिर्फ हमें motivation मिलता है इसलिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा तो आपका ज्यादा समय बरबाद ना करते हुए चलिए अपने topic की तरफ चलते हैं तो अब चलते हम यहाँ से अपने mail setting में अपने facebook से रिमूव हुए फ्रेंड को अपने friend list में add करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा इस तीन लाइन पर तीन लाइन पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा setting and privacy यहाँ पर क्लिक कीजिएगा इसके बाद थोड़ा सा ड्रोग डाउन होके एक option खुलता है settings का तो क्लिक कीजिएगा settings settings पर क्लिक कर देने एक बाद स्क्रूल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाते हैं सबसे नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है activity log यहाँ पर लिखा हुआ activity log तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पर अब दोस्तो activity log पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा filters यहाँ पर option बना हुआ एक filters का तो क्लिक कीज़ेगा यहाँ पे filters पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको जाना हुगा categories में यहाँ पे categories पहले से all select करता है तो आप क्लिक कीज़ेगा यहाँ पे categories में आ जाने के बाद यहाँ पे आपको बहुत काफे option मिलते हैं तो यहाँ पर आपको confuse नहीं हुआना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना हुआ Your Connections यहाँ पर लिखा हुआ है तो क्लिक किजेगा यहाँ पर Your Connections पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर हम scroll down करके नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर देखिए एक option है Remove Friend यहाँ पर लिखा हुआ है Remove Friend तो क्लिक किजेगा यहाँ पर तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हम जितने भी Friend को unfriend किये रहते हैं उन सभी का यहाँ पर हमें डिटेल मिल जाता है जैसा कि आप देख रहें कि यहाँ आपर हम 18 जुलाई 2020 को यहाँ पर सेतु बर्मा को Remove किया हूँ उसके बाद 23 जनवरी 2020 को मैं Remove किया हूँ राहूल को इसी तरह से और भी Friend यहाँ पर मिल जाते हैं जब जब हम Remove किये हैं उन सभी का यहाँ पर हमें डिटेल मिल जाता है अब दोस्तो आगे बढ़ने से पले आप से छोटी सी गुजारी से अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किये तो लाइक कर दिजे और साथ ही चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकोन पर क्लिक करके All पर सेट कर दिजिएगा दोस्तो लाइक और सस्क्राइब के आपके पैसे नहीं करते हैं, सिर्फ हमें मोटिवेशन मिलता है, इसलिए इस वीडियो को लाइक करके आप चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा, तो यहाँ पे हम जितने भी फ्रेंड को अन्फ्रेंड किये रहते हैं, उन सभी का हमें देटेल मिल जाता है, तो यहाँ से हम अपने कुछ फ्रेंड को अपने फ्रेंड लिस्ट में पुना एड करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि वो फ्रेंड को फिर से अपने फ्रेंड लिस्ट में एड करें, तो अपने फ्रेंड को एड करने के लिए, यहाँ पे आपको क्लिक क करना होगा एरकाइब पर यहां पर लिखा हुआ है एरकाइब तो क्लिक कीजिएगा यहां पर अब एरकाइब पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहां पर आप एक option मिल जाता है add a friend यहाँ पर लिखा हुआ है add a friend तो यहाँ पर click की जगा इसे add करने के लिए add a friend पर अब दोस्तों यहाँ पर add friend पर click कर देने से यह friend हमारे फिर से facebook की friend list में add हो जाता है इसी तरह से आप जितने भी friend को unfriend किये रहते हैं यहाँ पर click करके आप चाहें तो अपने friend list में पुना add कर सकते हैं उमिद करता हूँ यह छोटी सी वीडियो आपके काम क्योंगे आपके help फूलोगी दोस्तों अब वीडियो अच्छी लेगे तो इसे like कीजिएगा share कीजिए अपने दोस्तों whatsapp facebook ग्रूप में और एसे simple simple वीडियो में अपने चैनल पर लेके आते रहते हों तो आप मेरे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते एक नए वीडियो में तब तक लिए पना ख्याल रखेगा बाइ